Hello friends, आप सभी का मेरे एक नए व्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे आप लोगों ने पिछले व्लॉग में देखा कि नीचे फुल बॉडी टाइल्स की कटिंग हो रही थी, तो कटिंग हो चुकी है। उसके बाद यहाँ पे प्लेटफॉर्म में उसको भी पेस्ट कर दिया जाएगा। तो जो हम लोगों को प्लेटफॉर्म बिल्डर की तरफ से दिया गया है वो हमको उतना कुछ खास पसंद नहीं आ रहा था, क्योंकि एक तो डार्क कलर का था, तो जो ग्रेनाइट उन्होंने हमको लगा के दी है वो हमको अच्छा नहीं लग रहा था। और वैसे भी और मैं चाह रही थी कि जो पूरा किचन है वो वाइट हो जाए, तो हस्बैंड भी बोले कि ठीक है पूरा वाइट कर लेते हैं किचन को। उसकी वजह से यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म है उसको निकाल दिया गया है। इधर की जो पट्टी ग्रेनाइट की लगी थी वो निकाल दी गई है। साथ में आप लोग सिंक यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्डर ने जो हमको सिंक लगा के दिया वो एकदम कॉर्नर में लगा के दिया है। तो ये बिल्कुल भी प्रैक्टिकल नहीं है यहाँ पे काम करना, क्योंकि बहुत मुश्किल होगी यहाँ पे, ना तो बर्तन धो सकेंगे ना ही यूज़ करना बहुत मुश्किल होगा, और यूज़ भी किए तो कमर में दर्द हो सकता है और साथ में ही बहुत अनकंफर्टेबल होगा। तो हम लोगों ने यही सोचे कि ये सिंक को रिमूव कर देते हैं और रिमूव करने के साथ में पूरा फुल बॉडी टाइल्स इसके ऊपर बिछा देंगे, जिससे कि जो प्लेटफॉर्म की लंबाई है वो पूरे कॉर्नर तक हो जाएगी, तो अच्छा खासा स्पेस मिल जाएगा। और साथ ही में जो किचन में एक होना चाहिए, मतलब वॉश करने के लिए वेजिटेबल्स या हैंड्स बिटवीन कुकिंग, तो उसके लिए कुछ प्लान करेंगे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। तो अभी यहाँ पे जो टाइल्स वाले हैं इसको निकालने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे हम लोगों ने सिंक नया खरीद के ला लिए हैं, क्योंकि पता नहीं हमने इनसे पूछे थे कि ऐसा निकल पाएगा नहीं निकल पाएगा, तो वो बोले डैमेज भी हो सकता है, पर देखिए सिंक एज it is मतलब बहुत अच्छे से निकल गया है। उसके बाद फिर यहाँ पे जो कटिंग हो गई है टाइल्स, उसको यहाँ पे नाप के देख रहे हैं क्या साइज़ में है, कैसा है, प्रॉपर कट हुआ है नहीं हुआ है। उसके बाद फिर इसको पेस्ट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से कुछ दिख रहा है और मैं बहुत खुश हूँ ये देखकर, क्योंकि मैं बिल्कुल भी डार्क कलर का प्लेटफॉर्म नहीं चाह रही थी। मैं चाह रही थी कि किचन वाइट हो जाए। तो देखिए इस तरीके का कुछ पूरा फुल एल शेप का मेरा यहाँ पे प्लेटफॉर्म बन रहा है। अभी इसमें सॉल्यूशन लगाया जा रहा है। तो जो ग्रेनाइट हमको ऑलरेडी मिली थी उसी के ऊपर ही हम ये पेस्ट करवा रहे हैं। उसमें सॉल्यूशन लगा के इसको इस तरीके से यहाँ पे चिपकाया जा रहा है। और ये जो फुल बॉडी टाइल्स होती है ये ग्रेनाइट की तरह ही मजबूत होती है और साथ में इसमें दाग भी नहीं लगता। ऐसा सब मैंने रिसर्च करके सारी इन्फॉर्मेशन शॉप वाले से पूछ के और कुछ वीडियोस देख के मैंने कंक्लूजन निकाला कि चलो ठीक है और फुल बॉडी टाइल्स लगवा देते हैं। और बाहर में देखिए यहाँ पे भी एक मेरा प्लेटफॉर्म बन रहा है बाहर में यूटिलिटी एरिया में, तो वो भी यहाँ पे लग चुका है। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए डिश वॉशर और वॉशिंग के लिए भी यहाँ पे प्लेटफॉर्म बन रहा है। उसके बाद देखिए फाइनली जो है वो इंस्टॉलेशन हो चुकी है, पूरा लग चुका है। साथ में जो साइड पट्टी होती है वो भी लग चुकी है। उस साइड पट्टी जो लगी है वो एकदम लेवल में लगी है, हमने ऊपर उठा के नहीं लगाए क्योंकि हमको वैसे ही पूरा प्लेन चाहिए था। तो इस तरीके से बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। आप लोग बताइएगा आप लोग को कैसा लगा। मैं तो बहुत खुश हूँ इसको देख के, अलग ही सेटिस्फेक्शन मिल रहा है। उसके बाद यहाँ पे जो बेसिन वाला एरिया है उसके लिए भी हम लोग टाइल्स लेकर आ गए हैं, तो वो भी अभी यहाँ पे लग जाएगा। और ये वाले टाइल्स मैं पसंद की थी, बहुत प्यारी है देखने में और लगने के बाद ये और भी ज़्यादा प्यारी लग रही। तो आप देख रहे हैं लगने के बाद कितनी सुंदर लग रही है। जब इसमें बेसिन लग जाएगा टेबल टॉप तो ये बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही सुंदर लगने वाली है। तो वो बेसिन लगने के बाद दिखाऊंगी। उसके बाद फिर जो बचा हुआ इसका पार्ट था, मैं ये भैया को बोली आप लगा के दिखाइए देखने में कैसा लगता है, बट वो मज़ा नहीं आया। साथ ही में यहाँ पे बालकनी में भी जो चैनल्स है पीवीसी का वो लग चुका है, किचन में भी चैनल्स लग चुके हैं। तो हम लोग बालकनी में जो है वो पीवीसी लगवाएंगे और बाकी पूरे घर में पीओपी मतलब जिप्सम का काम होगा। तो ये वाला जो वॉश बेसिन वाला एरिया है उसमें भी पूरे चैनल्स लग चुके हैं। तो इसके साथ ही जो जिप्सम बोर्ड है वो भी यहाँ पर आ चुका है। और जो सीलिंग का काम है वो हमारा बहुत फास्ट चल रहा है, क्योंकि जो पीओपी वाले हैं वो बहुत डे नाइट काम कर रहे हैं। तो I hope आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिए। मिलती हूँ आपको अगले व्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखिए।